बहु लाई नया फोन। ज्योति की शादी छोटी उम्र में ही हो जाती है और वो आजकल के प्रचलन से बिल्कुल अभीग रहती है। जब देखो वो काम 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 ही करती रहती। एक दिन ज्योति का बेटा साहिल कहता है,
मम्मी अब तुम भी मोबाइल ले लो, तुम नानी से देर देर तक बात कर पाओगी और उससे अपनी फोटो भी ले पाओगी, व्हाट्सएप भी चला पाओगी।
ये व्हाट्सएप क्या होता है?
मम्मी वो देखा नहीं तुमने, पापा जिससे मैसेज भेजते हैं, कोई भी अपना फोटो उससे वो तुम्हें भेज सकते हैं।
अरे ये तो बहुत अच्छा है तब।
मम्मी इस बार ना तुम भी फोन ले लो।
ये सब तुम अपने लिए बोल रहे हो ना, मम्मी का और काम अपना।
अरे नहीं नहीं, मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है, मैं फ़ोन लेकर क्या करूँगी। दस मिनट तो बात करना रहता है, वो तो मैं कर ही लेती हूँ किसी के भी फ़ोन से। और मुझे काम ही क्या है, पूरा दिन तो मैं काम ही करती रहती हूँ, ऊपर से मुझे फ़ोन चलाना भी नहीं आता।
जाओ तुम अपना काम करो, इन बच्चों की बात रहने दो। कल समीर को लड़की वाले देखने आ रहे हैं, बहुत काम है।
ज्योति रसोई में लग जाती है। अगले दिन समीर को प्रीति के घर वाले देखने आते हैं। प्रीति के घर वाले समीर और उसका घर देखकर खुश हो जाते हैं और बिना कुछ पूछे शादी के लिए हाँ कर देते हैं।
हमें तो समीर पसंद है, अब आप लोग अपना फैसला बता दीजिए।
अंकल जी पहले कुछ खाइए तो, बातें तो होती रहेगी।
मेरी ज्योति इतना अच्छा खाना बनाती है कि खाने वाला खाते ही रह जाएगा। ये पकौड़े खाकर तो देखिए, ये सब ज्योति ने अपने हाथों से बनाया है। प्रीति के घर वाले नाश्ता करके बहुत तारीफ करते हैं। तब प्रीति की माँ कहती है,
मेरी प्रीति भी बहुत अच्छा खाना बनाती है, बिल्कुल ज्योति की तरह, दोनों में काफी बनेगी। बहन जी रिश्ता पक्का समझिए।
तभी ज्योति काजू की बर्फी लेकर आती है और सबसे कहती है, आंटी जी मुंह मीठा कीजिए, हमें तो प्रीति शुरू से ही पसंद थी, ये तो सब फॉर्मेलिटी है, बस अब मेरी देवरानी जल्दी से घर आ जाए।
हाँ हाँ, मुबारक हो आप सबको भी।
समीर और प्रीति की शादी हो जाती है और प्रीति बहू बनकर समीर के घर आती है। प्रीति का गृह प्रवेश होता है। फिर प्रीति सबके लिए एक एक करके गिफ्ट निकाल कर उन्हें देती है। तभी साहिल कहता है,
चाची आप सबके लिए गिफ्ट लाए हैं, मेरी मम्मी को छोड़कर।
अरे चुप हो जा, अगर मेरे लिए कुछ नहीं लाई तो मैं कौन सा बच्ची हूँ। प्रीति ज्योति के पैर छूती है और कहती है, मैं दीदी के लिए गिफ्ट लाना कैसे भूल सकती हूँ, मैंने आपके लिए भी तोहफे लाए हैं दीदी, लेकिन वो मेरी अटैची में है, कल सुबह मैं आपको दूंगी। अरे बाबा कोई बात नहीं प्रीति, तुम अभी अपने कमरे में जाकर आराम करो, बहुत थक गई होगी ना, फिर कल बहुत सारी रस्में भी हैं जो तुम्हें करनी है। जी दीदी। प्रीति और साहिल अपने कमरे में चले जाते हैं। अगली सुबह प्रीति नहा धोकर अपने कमरे से आती है और ज्योति के हाथ में मोबाइल फोन रख देती है। मोबाइल देखकर ज्योति और सबका मुंह खुला का खुला रह जाता है। साहिल मोबाइल अपने हाथों में लेकर आगे पीछे करके देखता है।
चाची आपने तो बहुत अच्छा सरप्राइज दिया मम्मी को, ये तो अभी निकला है, वही फोन है ना?
हाँ साहिल, वही फ़ोन है। अरे मुझे तो फ़ोन चलाना ही नहीं आता। वैसे मुझे इसका काम ही क्या है? तुमने इतने पैसे क्यों खर्च किए? पैसों की चिंता आप रहने दो दीदी, आज के टाइम में सबके पास मोबाइल रहता है। अब आप ही बताओ, मुझे अच्छा लगेगा क्या कि मैं फ़ोन चलाऊं और आप नहीं? मैं आपको सिखा दूंगी और साहिल भी तो है। साहिल बेटा, तू फ़ोन चार्जिंग में डाल दे, एक बार हंड्रेड परसेंट हो जाएगा फिर दिक्कत नहीं होगी। दोनों देवरानी जिठानी रसोई में खाना बनाने चली जाती है। इधर अमर अपना फ़ोन चार्ज में लगाने के लिए ज्योति का फ़ोन चार्जिंग से निकाल देता है। प्रीति सबका खाना परोसती है और ज्योति से कहती है, दीदी आप भी सबके साथ बैठ जाओ। अरे नहीं नहीं, सब खा लेंगे, बाद में मैं खाऊंगी। आज मेरी पहली रसोई है, आपने फिर भी मेरी मदद की खाना बनाने में। आज तो आप बैठकर सबके साथ ही खाना खाओगी। <laughs> अच्छा ठीक है, अब मैं ना अपना फ़ोन भी लेकर आती हूँ। ज्योति अपना फ़ोन लेने जाती है और फ़ोन चार्जिंग में ना देकर गुस्से में कहती है, अरे मैंने फ़ोन चार्जिंग में डाला था, किसने निकाल दिया? प्रीति अब मेरा फ़ोन ख़राब हो जाएगा क्या? अरे नहीं नहीं दीदी, ऐसा नहीं है, लाओ मैं चार्ज में लगा देती हूँ। मुझे सब पता है, कुछ लोगों को ना मेरे हाथ में फ़ोन देकर बर्दाश्त ही नहीं हो रहा है। साहिल ऑन तो कर, देखो तो कैसा होता है फ़ोन। सब खाना खाने लगते हैं। प्रीति साहिल के साथ फ़ोन में लग जाती है। तभी अमर कहता है,
अब खा भी लो, छोड़ो फोन, पूरा दिन पड़ा है, इतनी हड़बड़ी क्या है?
हाँ मुझे पता है आपको दिक्कत हो रही है, कभी खुद से मुझे फ़ोन ला कर दिया है? प्रीति ने ला कर दिया तो भी दिक्कत हो रही है। रोज़ तो मैं लेट से खाती हूँ ना, तब तो कुछ नहीं कहते हो।
अरे छोड़ ना बेटा, बहू को जो करना है करने दे।
तब धीरे से साहिल ज्योति से कहता है,
मम्मी पापा को जलन हो रही है, तुम्हारे पास उनसे भी अच्छा फोन जो है।
अरे मुझे सब पता है मेरे बच्चे। साहिल और ज्योति नीचे मुंह करके हंसने लगते हैं। नाश्ते का काम सलटाकर प्रीति ज्योति को फ़ोन चलाना सिखाने लगती है। प्रीति तुम इसमें आठ दस ज़रूरी लोगों के नंबर डाल दो ना, मेरी मम्मी, मेरे भाई बहन, तुम्हारा, तुम्हारे जेठ जी का, समीर का, मेरे तो ज़्यादा कांटेक्ट ही नहीं है। हाँ दीदी डाल देती हूँ, और आपका व्हाट्सएप भी चालू कर देती हूँ, फिर आप व्हाट्सएप पर सबसे मैसेज में भी बात कर सकती हो।
अंग्रेज़ी में लिखना होगा ना? अरे मुझे तुम्हारे जैसे अंग्रेज़ी नहीं आती, मेरी छोटी उम्र में शादी हो गई थी ना।
अरे दीदी इसमें अंग्रेज़ी का कुछ नहीं है, हिंदी में ही लिखना है, बस स्पेलिंग इंग्लिश में लिखनी होगी।
अरे नहीं बाबा, मुझसे इतना नहीं हो पाएगा, तुम ये व्हाट्सएप वगैरह रहने दो, मैं सीधा साधा काम कर सकती हूँ।
अच्छा छोड़िए ये लिखना, बोल तो सकती हो ना आप। इसमें देखिए ये बोलने वाला है, आप बोलकर अपनी आवाज़ रिकॉर्ड करके भेज देना। ये देखो मैं करके दिखाती हूँ।
प्रीति व्हाट्सएप पर आवाज़ रिकॉर्ड करके अमर को भेजती है। अरे वाह प्रीति, ये तो बहुत अच्छा है।
हाँ दीदी, सब कुछ आना चाहिए, कब किस चीज़ की ज़रूरत पड़ जाए। इतने लोग चला ही रहे हैं ना, तो वो सारी औरतें कैसे करती होंगी? और मम्मी जी की उम्र की भी तो करती हैं, आप तो उनसे फिर भी बहुत छोटी हो।
हाँ प्रीति, मैं भी कर सकती हूँ, अब मैं भी सीखूंगी सब कुछ। ज्योति अब पूरा दिन फोन में लगी रहती। एक दिन ज्योति देखती है कि समीर फोन में गाने सुन रहा है। तब ज्योति उससे कहती है, देवर जी ये आप कैसे देख रहे हैं? मुझे भी अपने फोन में चलाना है।
ये वीडियो ना, ये तो यूट्यूब से होता है, लाइए मैं आपको सिखा देता हूँ। भाभी मैं इंस्टाग्राम भी बना देता हूँ, देखिए इसमें इतने अच्छे अच्छे reels आते हैं, मन नहीं लगता तो मैं यही देख लेता हूँ।
हाँ मेरा भी कर दीजिए ना। समीर ज्योति को यूट्यूब ऑन करना सिखा देता है और उसका इंस्टाग्राम पर आईडी बना देता है। देवर जी, यूट्यूब मैं कैसे सर्च करूंगी? मुझे तो अंग्रेजी लिखना ही नहीं आता, मैं तो बोल बोल कर करती हूँ।
अरे भाभी इसमें भी बोलने वाला है, आप आराम से कर सकती हो।
तभी अमर वहां आता है।
इतना मत सिखाओ अपनी भाभी को, ऐसे ही पूरा दिन फोन पर लगी रहती है। ज्यादा सिखा दोगे तो तुम्हारे भाई को ही दिक्कत हो जाएगी।
समीर हंसने लगता है। तब ज्योति कहती है, देवर जी ये तो कभी चाहते ही नहीं कि इनकी बीवी भी बाकी लोगों की तरह रहे। इन्हें तो लगता है कि मैं सब कुछ सीख कर इन्हें छोड़ कर ना चल दूं। ज्योति मुंह चिढ़ाकर चल देती है। इसी तरह दिन बीतने लगते हैं। अब जब देखो ज्योति अपने फोन में ही लगी रहती। एक रोज ज्योति और प्रीति मंदिर जाने के लिए निकलती हैं। ज्योति प्रीति को रोकते हुए कहती है, अरे रुक जा ज्योति, आज बड़ी मुश्किलों से मैं और तुम साथ कहीं जा रहे हैं, तो एक फोटो तो बनती है। पोस्ट तो दे कोई अच्छी सी, आज मैं ना यही स्टेटस पर डालूंगी। <laughs>
ओहो भाभी। प्रीति तिरछी नजरों से ज्योति की ओर देखती है और ज्योति अपने कॉलर पर हाथ लगाकर कहती है,
अपने रंग हजार। <laughs>
फिर दोनों देवरानी जेठानी एक अच्छी सी फोटो लेते हैं और मंदिर चली जाती हैं। रास्ते में ही ज्योति स्टेटस में फोटो डाल देती है। घर आकर ज्योति देखती है कि उसके फोन की बैटरी फोर्टी परसेंट ही बची है।
फोन चार्ज में लगा देती हूँ, जब तक काम खत्म होगा तब तक फोन चार्ज भी हो जाएगा। इधर साहिल फोन चार्ज में लगा देखकर गेम खेलने लगता है और नेट खत्म करके फोन को रखकर टीवी देखने लगता है। काम खत्म करके ज्योति मोबाइल हाथ में लेती है तो चार्ज हो गया, अब मम्मी से वीडियो कॉल पर बात कर लेती हूँ।
ज्योति अपनी माँ को वीडियो कॉल करती है लेकिन फोन लगता ही नहीं। फिर ज्योति को गुस्सा आने लगता है।
तुम्ही ने मेरे फोन को छुआ होगा, क्या कर दिया जो फोन काम नहीं कर रहा है?
मम्मी मैंने कुछ नहीं किया, तुम जब देखो मुझे ही सुनाने लगती हो।
तो क्या इसमें आग लग गई जो वीडियो कॉल नहीं लग रहा? पूरा दिन मैं सोचा रात को आराम से अपनी माँ से बात करूंगी, लेकिन फोन ही नहीं चल रहा।
लाओ तो मैं देखता हूँ क्या हुआ है।
साहिल फोन देखता है और कहता है,
ओफो मम्मी, कितना तमाशा बना देती हो, तुम्हारा नेट खत्म हो गया है।
ज्योति गुस्से में फोन बेड पर फेंक कर चली जाती है।
बिना कुछ किए नेट खत्म हो जाता है, पता नहीं फोन में क्या कर देते हैं। साहिल डर से फोन उठाकर रख देता है।
अगर मम्मी को पता चला कि मैंने नेट खत्म किया है तो मेरी तो जान ले लेंगी।
अगले दिन सुबह सुबह ज्योति की बेटी कॉलेज पूरा करके घर आती है और आकर ज्योति को गले लग जाती है।
मम्मी अपना फ़ोन तो दिखाओ। चाची मेरे एग्ज़ाम थे तो मैं शादी में नहीं आ पाई, आपने मेरी मम्मा को फ़ोन दिया, बहुत अच्छा किया।
अरे बेटा ये मेरे फ़ोन से ना कोई ना कोई नेट चोरी कर लेता है।
तो अपने पास रखा करो ना अपना फ़ोन।
अरे कैसे रखूं, मेरी साड़ी में पॉकेट कहाँ है?
मम्मी ये लो पर्स, इसमें तुम फ़ोन रखकर अपनी कमर में टांग सकती हो, फिर कोई तुम्हारा फ़ोन छू भी नहीं सकेगा।
अरे वाह अंजलि, तुम तो बड़ी होशियार निकली। ज्योति अब अपने फ़ोन को अपनी कमर में दबाकर चलने लगती है। इसी तरह दिन बीतने लगते हैं और ज्योति हर चीज़ की तस्वीर खींच कर रखती है। इंस्टाग्राम की reels डाउनलोड कर करके रखती है। एक रोज़ ज्योति का फ़ोन इतना भर जाता है कि हैंग करने लगता है और कुछ भी काम नहीं करता। पता नहीं फ़ोन में क्या हो गया है, ऑन होने का नाम ही नहीं हो रहा। अंजलि, अंजलि देख तो क्या हो गया है, मेरे फ़ोन की गैलरी नहीं खुल रही है।
हो सकता है स्पेस फुल हो गया हो।
पता नहीं क्या क्या होता है इसमें। वैसे ये स्पेस फुल क्या होता है?
<laughs> वो तुम सब छोड़ो, मैं देखती हूँ।
अरे कुछ भी कर, लेकिन मेरा फ़ोन चलने लायक कर दे। अंजलि फ़ोन से कुछ फ़ोटोज़ और वीडियो डिलीट कर देती है।
पता नहीं मम्मी ये क्या क्या फालतू वीडियो डालकर रखती है, इतना कौन ही रखता है। मम्मी लो, एक बार तो ठीक हो गया है, लेकिन तुम्हारे फ़ोन को रीबूट मारना होगा।
ये रिबूट क्या होता है?
वो तुम रहने दो, जब मैं फ्री रहूँगी तब तुम अपना फ़ोन दे देना, मैं कर दूँगी।
ज्योति गैलरी खोलती है और देखती है कि उसमें से कुछ फोटोज और वीडियो गायब है। अरे मेरी फोटोज कहाँ चली गई? इतने मुश्किलों से कहाँ कहाँ से जमा किए थे, reels भी नहीं दिख रहे हैं, कहाँ गायब हो गए? ज्योति चिल्लाती हुई अंजलि के पास जाती है। अंजलि ये क्या किया, मेरे फोन से सब कुछ गायब हो गया है। तुम लोग ना फोन खराब कर देते हो। मुझे तो लगा तुम्हें मोबाइल का अच्छा नॉलेज होगा।
मम्मी तुम्हारे फ़ोन में तुमने इतना कुछ डाल दिया है कि फ़ोन हैंग करने लगा, तो मुझे कुछ चीज़ें डिलीट करनी पड़ी।
अरे क्या डिलीट कर दिया? मुझे नहीं पता, कुछ भी कर, मुझे वो सब वापस चाहिए। मैंने तुम्हें मेरा फोन जैसे दिया था वैसा वापस चाहिए।
अच्छा रुको देखती हूँ।
अंजलि डिलीट फाइल में से वापस डिलीट किए हुए फोटोज और reels रिस्टोर करती है। फिर कहती है,
लो तुम्हारा फ़ोन सब वापस डाल दिया है।
अरे ये लेकिन फ़ोन वापस से खुल नहीं रहा है। बेकार में ही तुम्हें पढ़ाया, कुछ नहीं आता तुम्हें। मैं फ़ोन दुकान वाले के पास जाकर ठीक करवा के आऊँगी। एक काम अच्छे से नहीं कर सकते हो तुम लोग। तभी साहिल वहाँ आता है।
मम्मी, तुम्हें चिप लेना होगा जिससे तुम अपने एक्स्ट्रा फोटो और reels डाल कर रख दो, वरना फोन ऐसा ही रहेगा, हैंग होता रहेगा।
अब ये चिप क्या है?
अरे मम्मा, जैसे कमरे में जगह नहीं होती तो कुछ सामान बाहर हॉल में रख देते हैं ना।
हाँ हाँ हाँ, अरे कर देना, वैसे ही कर दे।
फिलहाल के लिए दीदी के लैपटॉप में डाल देता हूँ, फिर चिप आएगा तो उसमें ट्रांसफर कर दूंगा।
ठीक है डाल दे, लेकिन मेरा सब कुछ संभाल कर रखना। हाँ? साहिल सब ट्रांसफर करके ज्योति को दिखा देता है और ज्योति का फोन फिर से चलने लगता है।
मम्मी तुम मुझे दिन भर सुनाती हो और मैंने ही तुम्हारा काम किया, अब कुछ अच्छा खिलाओ।
<laughs> हाँ बेटा, चाउमीन बना देती हूँ तेरे लिए। फिर रात को अमर ज्योति से कहता है,
अपना हॉटस्पॉट ऑन करो ना।
क्यों? मेरा नेट नहीं है, थोड़ा सा बचा है, मैं नहीं चलाऊंगी।
अरे यार दो मिनट ऑन करो ना, क्या हो जाएगा?
बस दो मिनट ही। हाँ। ज्योति हॉटस्पॉट ऑन करती है, फिर दो मिनट बाद साहिल के पास जाकर कहती है, साहिल मेरे फ़ोन में पासवर्ड लगा देना ताकि तेरे पापा मेरा नेट ना खा जाए।
अभी लगाता हूँ मम्मी।
अगले दिन ज्योति के हाथों से फ़ोन छूटकर गिर जाता है और फ़ोन का टेम्पर ग्लास टूट जाता है। ज्योति रोने लगती है, मेरा फ़ोन टूट गया, अब मैं क्या करूँगी? तभी प्रीति फ़ोन का ग्लास हटाकर ज्योति को दिखाती है। ज्योति खुश हो जाती है। भाभी बस ग्लास टूटा था, नया लगवा दूंगी मैं कल। प्रीति मेरी तो जान ही निकल गई थी। साहिल ज्योति को फ़ोन चार्ज में वाइब्रेट मोड पर डाल देता है। फ़ोन वाइब्रेट होकर गिर जाता है और चूर चूर हो जाता है। टूटा हुआ फ़ोन देखकर ज्योति रोने लगती है। सब कोई दिन भर मेरे ही फ़ोन के पीछे पड़े रहते हैं। लो अब टूट गया ना, खुशी मिल गई ना सबको।
सॉरी मम्मी, लेकिन तुम रो मत।
ज्योति अपने टूटे हुए फ़ोन को उठाकर कमरे में चली जाती है और दिन भर मुंह लटकाकर मायूस सी रहती है। साहिल अपना गुल्लक फोड़कर उसमें से पैसे निकालकर अमर को देकर कहता है,
पापा ये लो पैसे और मम्मी के लिए नया फोन ला दो।
तू अपने पैसे अपने पास रख, मैं ला दूंगा तेरी मम्मी को फ़ोन।
रात में ज्योति कमरे में आकर मायूस सी बैठ जाती है। तब अमर धीरे से नया फोन ज्योति के हाथों में रख देता है। ज्योति की आंख में खुशी छा जाती है। नया फोन? आपको मेरी इतनी फिक्र है, इसको चालू कैसे करूं? अंजलि से चालू करवाती हूँ। अंजलि ज्योति का फोन ऑन कर देती है।
नया फोन मम्मी, क्या बात है।
मेरा सब कुछ इसी में डाल देना, व्हाट्सएप ऑन कर देना। आज तो नानी से बात भी नहीं हो पाई है।
<laughs> अभी कर देती हूँ।
अंजलि फोन में सारे ऐप डाउनलोड कर देती है और ज्योति से कहती है,
मम्मी तुम्हारा जीमेल पासवर्ड तो बताओ।
अब ये जीमेल क्या होता है? ये सब मुझे नहीं पता, तुम ऑन करके मुझे दे दो कैसे भी, मुझे मेरी माँ से बात करनी है।
कर रही हूँ मम्मी, टाइम लगेगा।
अंजलि नया जीमेल बनाकर व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम ऑन कर देती है।
लो मम्मी, व्हाट्सएप ऑन कर दिया है।
अरे मेरा चैट कहाँ गया?
इतना मुझे सबने मैसेज किया था, वो तो सब नहीं दिख रहा। वो सब कहाँ है बेटा? ये क्या कर दिया तुमने? नानी का नंबर भी नहीं है इसमें। मुझे नया फ़ोन नहीं चाहिए, मुझे मेरा वही वाला फ़ोन ठीक करवा दो।
मम्मी, वो फ़ोन अब नहीं बनेगा। बनेगा भी तो भी उस पर जो कुछ भी है वो सब डिलीट हो जाएगा। तुम्हें जीमेल का पासवर्ड भी नहीं पता तो मैं क्या करूं?
मुझे वही वाला फ़ोन ठीक करवा दो ना। तुम्हारे लैपटॉप में जो भी फ़ोटो है सब इसमें डाल दो। तुम ये सब जानबूझकर कर रही हो ना, मुझे पता है। इतने लोगों का फ़ोन कैसे ठीक हो जाता है?
अरे मम्मी, सबके अलग अलग प्रॉब्लम्स होते हैं।
इतने में प्रीति, साहिल, समीर और अमर वहां आ जाते हैं।
भाभी, वैसे भी आपके उस व्हाट्सएप पर कौन सा कुछ होगा, आप न्यू वाले से सबको मैसेज कर दो ना।
बात मैसेज की नहीं है, मेरे फ़ोन में और भी बहुत कुछ है।
लेकिन बिना पासवर्ड के कुछ नहीं हो सकता भाभी।
ज्योति चिड़चिड़ाकर वहां से चली जाती है। फिर साहिल और अंजलि कहते हैं, लोग ठीक ही कहते हैं, कभी कभी बड़े भी बच्चे बन जाते हैं।
लोग ठीक ही कहते हैं, कभी कभी बड़े भी बच्चे बन जाते हैं।